तो spiral और हेलिकल जो बैक्टीरिया होते हैं उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं? फर्स्ट, सबसे पहले तो जो spiral बैक्टीरिया होते हैं उसको क्या कहा जाता है? स्पाइरुलम कहा जाता है, ठीक है। जब हम सिंगल बैक्टीरियम की बात कर रहे हैं तो क्या बोलेंगे हम? जो spiral शेप के बैक्टीरियम है उसे हम बोलते हैं स्पाइरुलम, ठीक है। जब हम प्लूरल की बात करते हैं, एक से ज़्यादा की बात करते हैं, तब हम उसे यूज़ करते हैं spirilla, ठीक है। तो प्लूरल है spirilla और सिंगुलर क्या कहलाता है? स्पाइरुलम कहलाता है। क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं कि ये लार्ज होता है एज कंपेयर टू, थोड़े बड़े होते हैं साइज में, प्लस इलोंगेटेड होते हैं, ठीक है। मैंने अभी तक आपको जितने भी कोकस है, बेसिलस का साइज बताया, वो क्या है 1.52 या 2.25 माइक्रोमीटर से ज़्यादा इसकी लेंथ नहीं है, लेकिन ये spiral जो है उनकी लेंथ बहुत ज़्यादा होती है। 1.5 माइक्रोमीटर का डायमीटर होता है, प्लस लेंथ कितनी होती है 15 माइक्रोमीटर तक भी इसकी लेंथ होती है, यानी ये क्या होते हैं, लंबे होते हैं एज कंपेयर टू बेसिलस और कोकस के। स्पाइरुलम जो बैक्टीरियम होता है उसका साइज बड़ा होता है, ठीक है। नेक्स्ट होता है कि इसके जितने भी मैंने आपको भी बेसिलस और कोकाई बताई, ये नॉन मोटाइल होते हैं, लेकिन ये मोटाइल होता है। क्यों? लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होता है, फ्लैजिलम इसमें प्रेजेंट होता है। स्पाइरुलम बैक्टीरिया के दोनों एंड पर हो सकता है एक आपके फ्लैजिलम हो या हो सकता है दोनों एंड पर आपके फ्लैजिला मौजूद हो, यानी स्पाइरुलम जो बैक्टीरियम होते हैं वो मोटाइल होते हैं और लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होता है, फ्लैजिला होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है, या तो ये सिंगल मिलेंगे आपको, अकेले मिलेंगे, हो सकता है ये कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो चेन के फॉर्म में भी रहते हैं, अरेंजमेंट कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, कोकस है, बेसिलस है, वो क्या करते हैं, अरेंजमेंट कर लेते हैं अपनी सेल्स में और उनको उनकी अरेंजमेंट के बेस पे ग्रुपिंग की गई है, उनको ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। वैसे चेन के फॉर्म में भी रह सकते हैं, ये ग्रुपिंग कर सकते हैं, क्लस्टर के फॉर्म में भी रह सकते हैं, ठीक है। तो ये जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं हमारे स्पाइरुलम के। अब इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है वो हम देखते हैं। मैंने आपको बताया कि लार्ज होते हैं, इलोंगेटेड सेल होती हैं, तो ये होती है इस तरह की शेप होती है आपकी स्पाइरुलम बैक्टीरियम की, और इसके दोनों एंड पर हो सकता है कुछ ऐसे एग्जाम्पल है जिसमें सिर्फ एक फ्लैजिलम मिलती है, यानी इस एंड पे हो चाहे इस एंड पे हो, एक फ्लैजिलम मिलेगी। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनके अंदर, जिनके दोनों एंड पर क्या होते हैं, दोनों पोल्स के ऊपर आपके एक एक फ्लैजिलम मिलती है, यानी फ्लैजिला क्या है, लोकोमोटरी ऑर्गन होता है। तो इस तरह की स्ट्रक्चर होती है आपकी स्पाइरुलम बैक्टीरियम की। अब स्पाइरुलम को भी अलग-अलग शेप के बेस पर इनको तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया। अब मैं यहाँ आपको कह रही हूँ शेप के बेस पर बेसिलस और कोकस को उनके सेल्स के अरेंजमेंट के बेस पर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया था, लेकिन जो spiral और आपका helical bacteria है उनके शेप के अकॉर्डिंग उनको तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया है, ठीक है, वो हम पढ़ते हैं। तो spiral बैक्टीरिया को किसमें तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है अकॉर्डिंग टू their shape.
ठीक है, शेप के अकॉर्डिंग spiral बैक्टीरियम को तीन में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट होता है विब्रियोज, सेकंड होता है फिलामेंटस और लास्ट होता है आपका प्लियोमॉर्फिक। ठीक है, विब्रियो के अंदर क्या होता है, विब्रियो के अंदर क्या होता है कि इसकी जो स्ट्रक्चर होती है वो स्लाइडली कर्व्ड होती है, जस्ट लाइक दिस. ठीक है, इस तरह से उसकी बॉडी जो है वो कर्व्ड रहती है। सिंगल इसकी जो एक एंड पर एक ही फ्लैजिलम होती है, प्लस ये कॉमा के शेप क्या होता है, जैसे इंग्लिश में जो अपन कॉमा लगाते हैं उसका शेप का ये लिया हुआ होता है। तो ऐसी जो स्ट्रक्चर वाले आपके बैक्टीरियम होते हैं वो क्या कहलाते हैं, विब्रियो में आते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, विब्रियो कोलाई और विब्रियो कोलेरी। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका फिलामेंटस। एक पतली सी जैसे फिलामेंट होता है ना, धागा जैसे होता है, उस तरह की स्ट्रक्चर बनाते हैं। ठीक है, फिलामेंट रिबन जैसा जो स्ट्रक्चर होती है वो बनाते हैं आपके फिलामेंटस बैक्टीरियम। वो उसका जो एग्जाम्पल है आपका बेगियोटा या थियोथ्रिक्स। ठीक है, थियोथ्रिक्स और बेगियोटा इसका एग्जाम्पल है फिलामेंटस spiral बैक्टीरियम का। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका प्लियोमॉर्फिक। प्लियोमॉर्फिक का मतलब ये होता है कि वो अपना शेप और साइज क्या होते हैं, चेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो शेप और साइज चेंज करते हैं किसके अकॉर्डिंग, एक तरह से रेस्पॉन्स जनरेट करते हैं कि वो जिस एनवायरनमेंट में रह रहे हैं तो उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग वो क्या करते हैं, अपना शेप और साइज चेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो इसका एग्जांपल है एसिटोबैक्टर। एसिटोबैक्टर जो है वो दो फॉर्म में अपना लाइफ साइकिल जो है वो कंप्लीट करता है। फर्स्ट होता है आपका बेसिलस जो सिंगल रॉड शेप में भी रह सकता है। दूसरा होता है आपका स्ट्रेप्टोबैसिलस, एक लॉन्ग चेन का फॉर्म भी ये इस तरह के अरेंजमेंट में भी वो रह सकता है, यानी एक लॉन्ग चेन के फॉर्म में भी रह सकता है और सिंगल बेसिलस के फॉर्म में भी मिल सकता है। ऐसा कौन सा बैक्टीरिया होता है, एसिटोबैक्टर, यानी ये बेसिलस और स्ट्रेप्टोबैसिलस दोनों के फॉर्म में अपनी पूरी लाइफ साइकिल में रहता है। ये का एग्जाम्पल है इसका एसिटोबैक्टर। ठीक है, तो ये तो क्लासिफिकेशन हुआ हमारा you bacteria का according to their shape. Shape के अकॉर्डिंग किस में बांटा गया है, सबसे पहले बेसिलस, सेकंड होता है आपका कोकस और थर्ड होता है आपके पास में spiral और helical bacteria. ठीक है, I hope आप सभी को समझ में आया होगा। फिर भी किसी तरह का कोई कंफ्यूजन हो, कोई बात समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करके बता सकते हैं या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे सेल वॉल के कंपोजिशन के बेस पे you bacteria को किस तरह से क्लासीफाई किया गया है। ठीक है, so stay tuned, till then take care, thank you.